Hello dear students, I am Haider Ali and this is Hadi Biology 20. Dear students, आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ आप सबको क्लियर कर देना चाहता हूँ, वो ये है कि हमारे जो लेक्चर्स हैं वो सिर्फ वही स्टूडेंट्स सुने जो टॉप करना चाह रहे हैं। बिकॉज डियर स्टूडेंट्स, हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं एक क्वालिटी वीडियो के साथ साथ एक प्रॉपर कंसेप्ट, ब्रीफ कंसेप्ट, और आप सबको ये बताएंगे, गाइड करेंगे किस तरह से एग्ज़ाम्स में टॉप किया जाता है, फुल मार्क्स ऑब्टेन्ड किए जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं अगेन कहना चाहूँगा, वो स्टूडेंट्स जो एवरेज मार्क्स लेने का सोच रहे हैं तो या तो वो एवरेज मार्क्स लेने का सोचना छोड़ दें, और अगर उन्होंने वही सोचना है तो फिर काइंडली आप ये लेक्चर्स जो हैं वो ना देखें, ठीक है। बिकॉज ये हाई प्रोफाइल लेक्चर्स होंगे, ये सभी उन स्टूडेंट्स के लिए जो बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट है, जो टॉप करना चाह रहे हैं। बिकॉज ये ऐसा नहीं होने वाला यहाँ पर कि इन लेक्चर्स के दौरान हम आपको आउट ऑफ सिलेबस लेके जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है डियर फ्रेंड्स। हाई प्रोफाइल का मतलब यहाँ पर सिर्फ ये है कि हम लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे आपको, लेकिन क्या होने वाला है कि हम लेक्चर्स में साथ साथ जैसे कि एक डेफिनेशन है, डेफिनेशन के साथ अगर एग्जांपल्स बुक में नहीं है तो हम आपको वो बताएंगे। हम आपको ये भी बताएंगे कि पेपर के अंदर अगर एक डेफिनेशन आती है तो आपने उसको लिखना कैसे है, कैसे आपने उसको बना के लिखना है, क्या क्या गलती नहीं करनी है आपने, ठीक है। और इसके अलावा हम आपको ये भी गाइड करेंगे यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स, कौन सी वो मिस्टेक हैं जो बाकी स्टूडेंट्स रिपीट करते हैं, जिनकी वजह से उनके पेपर्स में, एग्जाम्स में नंबर काट लिए जाते हैं, और एग्जामिनेशन हॉल में किस तरह से आपके पेपर्स चेकअप किए जाते हैं। तो इस तमाम गाइडेंस को मद्देनज़र रखते हुए आपको हम क्या एक्सप्लेन करेंगे और आपको एक प्रॉपर जो कंसेप्ट है आपके लेक्चर का वो डिलीवर करेंगे, जो ना कि सिर्फ आपको नाइन्थ क्लास में बल्कि आपको एफएससी के दौरान और नेक्स्ट लाइफ के अंदर भी काम आएगा। बिकॉज जो आपकी नाइन्थ क्लास है, इट इज़ अ बेस है ये आपकी, ठीक है। तो एफएससी की जो बेस है वो नाइन्थ क्लास है, तो जो आप नाइन्थ क्लास में पढ़ने वाले हो वही बेटा आपको मिलेगा फर्स्ट ईयर के अंदर, लेकिन थोड़ा सा ब्रीफ कर दिया जाएगा, वहाँ पर मज़ीद ज़्यादा एक्सप्लेन किया जाएगा। तो इसलिए आप सबके लिए बेहतर यही है कि आप यहाँ से अच्छी बेस बनाएं, अच्छा सीखें, अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर करें, ठीक है। एक ब्रीफ एक्सप्लेनेशन लें, ठीक है, एक्स्ट्रा नॉलेज थोड़ा सा लें, टॉपिक से रिलेटेड, टॉपिक से बाहर नहीं जाएंगे, ठीक है। तो that will be helpful for you to solve the exam. तो डियर स्टूडेंट्स, हम स्टार्ट करने वाले हैं एक थर्ड लेक्चर और चैप्टर नंबर फर्स्ट का, और that name is introduction to biology. जैसा कि बायोलॉजी क्या था, biology is just the study of the living organism. Dear students, सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म को स्टडी करना बायोलॉजी नहीं है, बल्कि बायोलॉजी के अंदर हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स की ईच एंड एवरीथिंग स्टडी करते हैं। ईच एंड एवरीथिंग का मतलब हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स के उसके इन्वायरमेंट के साथ जो रिलेशनशिप है उसको भी स्टडी करेंगे, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का जो सोशल बिहेवियर है वो भी स्टडी करेंगे। उसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, हम लेबॉर्ट्रीज के अंदर जो काम कर रहे हैं, हम अभी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बनी है हाल ही में, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम किस में स्टडी करते हैं, ये बायोलॉजी के अंदर स्टडी की जाती हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट आपकी ब्रांचेस। फर्स्ट ब्रांच है आपके पास इस लेक्चर में, जो फर्स्ट ब्रांच है वो है palaeontology. Dear friends, what is it is? Palaeontology is a branch of biology in which we study fossils. यानी कि बायोलॉजी के वो ब्रांच जिसके अंदर आप क्या स्टडी करते हैं, फोसल्स को स्टडी करेंगे। हम उसे क्या नाम दे देंगे, हम उसे नाम दे देंगे पैलियोन्टोलॉजी। अब फोसल्स होते क्या हैं डियर स्टूडेंट्स? आज से तकरीबन एक हज़ार साल पहले इस ज़मीन पर डायनासोर्स मौजूद थे या फिर कोई प्लांट्स मौजूद थे, प्लांट्स या फ्लावर की एक ख़ास किस्म की स्पीशीज़ मौजूद थी जो आज मौजूद नहीं है। तो हमें कैसे पता चला भी एक हज़ार साल पहले वो मौजूद थे? हालांकि एक हज़ार साल पहले तो कुछ भी नहीं था, ना कैमरा ना माइक्रोस्कोप, इस तरह का कुछ भी नहीं था, तो कैसे पता चला? तो डियर फ्रेंड्स, हुआ कुछ इस तरह से। अब वो जो लाइफ थी ना एक हज़ार साल पहले, तो वो लाइफ क्या थी, वो लाइफ मौजूद थी। कोई इन्वायरमेंटल हैजर्ड हुआ, जैसा कि ज़लज़ला आ गया, तूफान आ गया, सैलाब आ गया, जिसकी वजह से वो जो जानवर थे या पौधे थे वो मर गए। सपोज that ज़लज़ला आ गया या तूफान आया, उसकी वजह से वो जो जानवर मरे ना, उन जानवरों की जो हड्डियां थी, जो बॉडी थी ना, वो ज़मीन के अंदर चली गई। जो दरख्त थे वो दरख्त भी ज़मीन के अंदर चले गए, उसके ऊपर ऊपर से मट्टी पड़ती गई। वक्त गुजरता गया, हज़ार साल लग गए, उसके ऊपर क्या पड़ती गई, मट्टी पड़ती गई। जब हमने खुदाई की, जैसा कि अभी साहिवाल के करीब मोहनजोदड़ो, वहाँ पर खुदाई की गई, या इसके अलावा और बहुत सारे मकामात पर खुदाई की गई, ठीक है, किला जड़ावर वाली साइड पर, यहाँ पर बहावलपुर में इधर वाली साइड पर। तो डियर फ्रेंड्स, हुआ कुछ इस तरह से, जब खुदाई की गई तो ज़मीन के नीचे से क्या मिली, हड्डियाँ मिली। अब हमने क्या किया डियर फ्रेंड्स, हमने उन हड्डियों की हाफ लाइफ पता की। हाफ लाइफ का जो कंसेप्ट होता है वो आप देखेंगे फिजिक्स के अंदर, लेकिन थोड़ा सा बता दूं, हाफ लाइफ असल में होती है जी, आ, मालूम की जाती है किसी भी जानवर की हाफ लाइफ का मतलब ये होता है कि हम इससे ये पता चल-, लगाते हैं कि वो एनिमल कितने देर पहले इस ज़मीन पर था, और वो हम कार्बन की बेस पे करेंगे, ठीक है। तो हम डियर फ्रेंड्स उन, उनकी बेस पे क्या करते हैं, हम पता लगाते हैं भी ये कैसे मौजूद थे, कैसे इनकी डेथ होगी, तो हम उसकी मदद से क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। अब वो जो ज़मीन से हमें क्या मिल रही हैं, हड्डियाँ मिल रही हैं, जानवरों के बकियात मिल रहे हैं, प्लांट्स के जो बकियात मिल रहे हैं, उसको क्या नाम दे देंगे, उसको आप नाम दे देंगे फोसल्स का, यानी कि डेड रिमेन्स। देखिए आपने सिंपल बात को गौर से सुनते जाना है और इसी को आपने कन्वर्ट करते जाना है इंग्लिश के अंदर। देखें मैंने कहा डेड, डेड रिमेन्स जो बकिया जाता है, dead remains of living organism. देखें एनिमल भी लिख सकते हैं, प्लांट भी लिख सकते हैं, दोनों, दोनों क्या है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तो हम कहेंगे the dead remains of the living organism, living organisms के जो बकिया जात हैं वो प्रिजर्व्ड इन सॉइल, जो ज़मीन के अंदर प्रिजर्व्ड हो गए, रह गए, हम उसको क्या नाम दे देंगे, this one is known as a fossils. What is the fossils? Fossils are Dead remains of living organism preserved in rocks, या तो वो पत्थरों के अंदर महफूज हो गए, एंड सॉइल, उसको हमने क्या नाम दे दिया, उसको डियर फ्रेंड्स आपने नाम दे दिया फोसल्स का। जैसा कि, अ, कुछ जो एक्सटेंट स्पीशीज हो चुकी हैं जैसे कि डायनासोर्स, ठीक है, या फिर some plant species etcetera. Okay dear friends, ये तो आपका हो गया बायो, अ, सॉरी पैलियोन्टोलॉजी के मुतालिक, फोसल्स के मुतालिक। अब नेक्स्ट आ गया आपका इन्वायरमेंटल बायोलॉजी। देखो बायोलॉजी की कोई भी टॉपिक है ना, सारे के सारे लफ्ज़ों की गेम है, सिर्फ लफ्ज़ समझने हैं, टाइटल समझना है, ईच एंड एवरीथिंग क्लियर हो जाएगा। बायोलॉजी का तो मतलब आप समझ चुके हो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म से मुतल्लिक बात करनी है, कोई जिंदा चीज़ की बात हो रही है जहाँ पर लफ्ज़ बायोलॉजी आ जाएगा। अब इन्वायरमेंटल, इन्वायरमेंटल को गौर से देखो तो स्टार्ट पे क्या है, इन्वायरमेंट, टोटल लफ्ज़ बना इन्वायरमेंटल बायोलॉजी, यानी कि यहाँ पर आप लिविंग ऑर्गेनिज्म देखोगे, या तो आप लिविंग ऑर्गेनिजम्स के इन्वायरमेंट को स्टडी करने वाले हो, यानी कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जिस इन्वायरमेंट में रहते हैं, या फिर डियर फ्रेंड्स हम स्टडी करने वाले हैं इसके अंदर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म का इन्वायरमेंट के साथ रिलेशनशिप है। इन्वायरमेंटल बायोलॉजी के अंदर हम क्या करेंगे, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का उसके इन्वायरमेंट के साथ जो रिलेशनशिप होगा हम वो किस में स्टडी करेंगे, इन्वायरमेंटल बायोलॉजी में स्टडी करेंगे। डियर फ्रेंड्स देखें, हम लिविंग ऑर्गेनिज्म में हमारा इन्वायरमेंट के साथ क्या रिलेशन है, सोचें जरा। रिलेशन नंबर फर्स्ट, हम इन्वायरमेंट से ऑक्सीजन ले रहे हैं, हर कोई ले रहा है ना। रिलेशन नंबर सेकंड, हम इन्वायरमेंट के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहे हैं। रिलेशन नंबर थर्ड, हम इन्वायरमेंट से क्या ले रहे हैं, खुराक ले रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं। तो यानी कि इन्वायरमेंट के अंदर जो न्यूट्रिएंट की सर्कुलेशन है या फिर पोल्यूशन की जो सर-, सर्कुलेशन है वो किसके अंदर आ जाएगी, वो इन्वायरमेंटल बायोलॉजी के अंदर आ जाएगी। यानी कि environmental biology is the branch of biology in which we study study of relationship. किसका relationship? Relationship of living organism with its environment. Dear friends, हम उसको क्या नाम दे देंगे? उसको हम नाम दे देंगे इन्वायरमेंटल बायोलॉजी। एग्जाम्पल्स के अंदर क्या लिखेंगे आप? एग्जाम्पल्स के अंदर डियर फ्रेंड्स आप लिख दें कि environment circulation of nutrients, circulation of nutrients. देखें अब सर्कुलेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स इसकी कैसे एग्जाम्पल बन गई। देखें न्यूट्रिएंट्स का मतलब होता है खुराक। खुराक की सर्कुलेशन कैसे होती है एनवायरनमेंट में। देखें हम खुराक के लिए या तो जानवरों पे इन्हिसार करेंगे या सब्जियों पर। अब जानवरों को अगर हम खाएंगे तो जानवरों को खुराक कहाँ से मिलेगी? उन्हों मिलेगी सब्जियों से। तो इनडायरेक्टली हम खुराक कहाँ से ले रहे हैं? हम प्लांट से ले रहे हैं, क्योंकि प्लांट से लेंगे तो भी एनर्जी मिलेगी। अगर प्लांट्स, जानवर अगर प्लांट्स खा लेते हैं और फिर जानवरों को हम खा लेंगे फिर हमें भी एनर्जी मिलेगी। तो इनडायरेक्टली जो एनवायरनमेंट के अंदर जो सर्कुलेशन होती है न्यूट्रिएंट्स की, पौधों से जानवरों में, जानवरों से इंसानों में, और फिर हमारे वेस्ट मटेरियल रिलीज हो जाते हैं बॉडी से, वो ज़मीन के अंदर चले जाते हैं, फिर प्लांट्स को अगेन मिल जाती है। तो ये जो सर्कुलेशन है न्यूट्रिएंट्स की वो किसके अंदर स्टडी करेंगे? एनवायरमेंटल बायोलॉजी के अंदर। डियर फ्रेंड्स नेक्स्ट आ गया सोशो बायोलॉजी। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको हम एक सेकंड नेम से आपने इसको याद रखना है, जिसकी वजह से आप इसको अच्छी तरह से याद रख पाएंगे। That is also known as a behaviour ecology. Dear friends हम इसको नाम देते हैं बिहेवियरल, इसको इकोलॉजी का नाम भी देते हैं। डियर फ्रेंड्स इसको बिहेवियरल इकोलॉजी क्यों कहते हैं? देखें अब आपके लिए समझना इसको आसान हो गया। पहली बात तो यह कि बायोलॉजी का मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म। अब बिहेवियर, बिहेवियर लफ्ज़ सुना है ना, आपका रवैया। तो डियर फ्रेंड्स हमारे जो रवैये हैं यही बिहेवियर इकोलॉजी है, यही सोशल बायोलॉजी, यानी कि स्टडी ऑफ सोशल बिहेवियर। हमारे जो सोशल बिहेवियर्स हैं, जो उन एनिमल्स के सोशल बिहेवियर जो क्या कम्युनिटीज बना के रह रहे हैं, study of social behaviour, behaviour of animals, animals के सोशल बिहेवियर जो क्या बना के रहते हैं, that makes communities. For example मैं आपको एग्जांपल देता हूं डियर फ्रेंड्स, जंगल का बादशाह लायन। तो डियर फ्रेंड्स अब लायन का एक सोशल बिहेवियर है, लायन की एक अपनी टेरिटरी है, यानी कि जंगल के अंदर ना जो जानवर होते हैं, लायन होते हैं, उसने अपनी एक, जिस तरह पाकिस्तान की एक ख़ास हदूद है ना, बाउंड्री है, इसी तरह से जानवरों के अंदर भी बिहेवियर है। इन्होंने ना अपनी एक ख़ास बाउंड्री फिक्स की होती है।
इसके अंदर नहीं कोई जानवर आएगा। जैसे ही उस बाउंड्री के अंदर कोई जानवर आएगा, वो जो लाइन है ना, वो लाइन क्या करता है, वो फटाफट उसके ऊपर अटैक करता है, उसको किल कर देता है। क्यों? क्यों उसे किल करता है? क्योंकि वो उसका सोशल बिहेवियर है। सोशल बिहेवियर उसका ये है कि उसकी जो हदूद है, उसकी जो जगह है, उसके अंदर कोई दूसरा लाइन या कोई भी चीज़ ना आए। जैसा कि हमारा बिहेवियर क्या है, हमारी ये ख़ास बॉर्डर है, बॉर्डर के अंदर नहीं कोई आना चाहिए, ना पाकिस्तान से ना कहीं और से, किसी भी कंट्री से कोई भी नहीं आना चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, किल कर दिया जाएगा। Because it is the social behaviour, it is the behaviour ecology. तो बिहेवियर समझ में आ रहा है, इकोलॉजी का मतलब भी यही होता है कि इन्वायरमेंट का उसके जो पर्सन है या एनिमल है उसके साथ जो रिलेशनशिप होगा उसे क्या नाम देंगे, इकोलॉजी का नाम देते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अब बिहेवियर इकोलॉजी का मतलब जो एनिमल का जो सोशल बिहेवियर है, जो बिहेवियर है उसके इन्वायरमेंट के साथ, उसे हम नाम दे देंगे बिहेवियर इकोलॉजी का नाम दे देते हैं। डियर फ्रेंड्स, एक हमारा सोशल बिहेवियर, फॉर एग्जाम्पल अगर बारिश वगैरह आती है तो क्या होता है, या फिर तूफान आता है तो क्या होता है। डियर फ्रेंड्स, हम बारिश या तूफान है तो हम घरों से बाहर जाने से गुरेज करते हैं। क्यों? Because ये हमारा सोशल बिहेवियर है। तो आप सिर्फ यहाँ पर ये याद रखें कि जो लायंस का बिहेवियर है that is वो क्या आ जाएगा डियर फ्रेंड्स, वो लायंस का जो बिहेवियर है वो उसका होगा social behaviour. Next one is the parasitology. What is the parasitology? देखिए parasitology, it is the branch of biology. Biology के वो ब्रांच डियर फ्रेंड्स जिसके अंदर हम क्या स्टडी करते हैं, स्टडी ऑफ पैरासाइट्स। पैरासाइट्स को स्टडी किया जाएगा, स्टडी ऑफ पैरासाइट्स। पैरासाइट्स की स्टडी को क्या नाम दे देंगे हम डियर फ्रेंड्स, पैरासाइटोलॉजी का नाम दे देंगे। अब पैरासाइटोलॉजी, अब सुनिए जरा, पैरासाइटोलॉजी में पैरासाइट्स को स्टडी करते हैं। पैरासाइट्स होते क्या हैं डियर फ्रेंड्स? पैरासाइट ऐसे जानदार होते हैं जो अपने होस्ट की बॉडी के या तो अंदर रहेंगे या उसकी बॉडी के ऊपर रहते हैं। जैसा कि डियर फ्रेंड्स जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जो बिल्कुल सिक्स सेवन के स्टूडेंट्स या बच्चे होते हैं, उनके ना अक्सर जो पेट होता है उसके अंदर आ, सुना होगा कीड़े वगैरह होते हैं। वो असल में होता क्या डियर फ्रेंड्स, उनके पेट के अंदर ना टैप वर्म्स, राउंड वर्म्स वगैरह मौजूद होते हैं, ठीक है। तो अब वो जो टैप वर्म्स है, राउंड वर्म्स है, वो उन बच्चों की बॉडी के अंदर ही रहते हैं। उनके जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, खुराक वाला सिस्टम है, उसके अंदर ही रहेंगे, वहीं से खुराक हासिल करेंगे। लेकिन बदले में क्या करते हैं, जब वो खुराक हासिल करने के लिए खून को साक करेंगे तो क्या होगा डियर फ्रेंड्स, सपोज that वो हमारे बच्चों के मैदे के अंदर थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने खून चूसने के लिए यहाँ पर काटा। जैसे ही उन्होंने काटा, अब खून तो चूस लिया, खून चूसने के बाद उन्होंने वो जो सुराख था ना उसको वैसे छोड़ दिया, जिसकी वजह से क्या होगा डियर फ्रेंड्स, वो यहाँ से जो ब्लड होगा वो रसना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसे देखें, वो जो होस्ट है जिस बच्चे की बॉडी में है उसको तो नुकसान है, लेकिन जो कीड़े हैं उसको क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। तो हम उसको क्या नाम दे देंगे, पैरासाइट। दो चीजें याद रखनी है, parasite are the organism That lives in the body of the host, जो होस्ट की बॉडी के अंदर रहेंगे, या on the body of the host, या होस्ट की बॉडी के ऊपर रहेंगे, तो उसे क्या नाम देंगे? उसे आप नाम दे देंगे पैरासाइट्स का। Parasites are, parasites are living organisms या ऑर्गेनिजम्स that remains, जो रहेंगे इन अंदर और ऑन या ऊपर, किसके ऊपर? On the body of host, gets benefit, खुद तो फायदा हासिल करेंगे, एंड रिटर्न हार्म्स, लेकिन दूसरों का क्या करेंगे? नुकसान पहुंचाएंगे, उसे क्या नाम दे देंगे? पैरासाइट्स का। फॉर एग्जांपल डियर फ्रेंड्स, हमारे बालों के अंदर जो डैंड्रफ होता है वो भी पैरासाइट है, वो खून चूसता है, वो लार्वा होते हैं, ठीक है, वो क्या है? लार्वा है जिससे नेक्स्ट लीचीज ने बनना है, तो लीचीज बालों के अंदर, हेयर्स के अंदर, वो भी पैरासाइट्स हैं। तो ये पैरासाइट्स के क्या एग्जाम आ जाएंगे? एग्जाम्पल्स लीचीज। उसके अलावा डियर फ्रेंड्स आप डैंड्रफ लिख सकते हैं। उसके अलावा डियर फ्रेंड्स आप लिख सकते हैं यहाँ पर tap worms, round worms etcetera. अब ये जो टैप वर्म्स है, राउंड वर्म्स, ये क्या करते हैं डियर फ्रेंड्स? ये हैजा भी काज करते हैं, पेचिश काज करते हैं, डायरिया काज करते हैं। नेक्स्ट जो ब्रांच है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मॉडर्न है, इसका नेम है बायोटेक्नोलॉजी। डियर फ्रेंड्स देखें, बायो का मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म, टेक्नोलॉजी का मतलब प्रोसेस, यानी कि इसमें हम क्या करेंगे, जो छोटे जानदार हैं ना, जिनको हम आम आंख से नहीं देख सकते, जिसको हम नाम देते हैं बैक्टीरिया का, हम बैक्टीरिया का इस्तेमाल करेंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल करते हैं अपने फ़ायदे के लिए। सपोज that dear friends, आज से कई साल पहले, ऑलमोस्ट आप लगा लें 500 ईयर्स अगो डियर फ्रेंड्स, जब एक इंसान जिसको शुगर होती थी उसको अगर इंसुलिन लगाना पड़ती थी ना, तो एक बंदे को एक वक्त की इंसुलिन लगाने के लिए, एक वक्त की, एक इंसान को एक वक्त की इंसुलिन अगर देनी होती या बनानी पड़ती तो उसके लिए हमें 5 लाख शिप के जो ब्रेन होते थे वो निकालना पड़ते थे। वो 5 लाख शिप के ब्रेन से हमें सिर्फ इतनी इंसुलिन बना सकते थे कि वो एक टाइम सिर्फ एक इंसान को लग सकती थी। लेकिन आजकल देखें, आप एक से दो घर छोड़ के तीसरे घर में पहुंचो तो आपको शुगर का कोई पेशेंट मिल जाएगा, या फिर आप अपनी फैमिलीज़ के अंदर देख लें, आपको अपनी फैमिलीज़ के अंदर कोई ना कोई शुगर का पेशेंट मिल जाएगा। लेकिन आपने गौर किया होगा कि आजकल जो मेडिकल स्टोर्स हैं वहाँ पर जो शुगर की मेडिसिन है ठीक है, जो इंसुलिन है, शुगर की मेडिसिन क्या है, इंसुलिन। इंसुलिन वाफर मिकदार के अंदर है। अब वो कैसे वाफर मिकदार में आ गए? पहले तो हमें पाँच लाख शिप के ब्रेन चाहिए थे, अब कैसे आ गए? डियर फ्रेंड्स, उसके पीछे जो सबका सबसे मेन रोल है वो किसका? बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी क्या होती है? It is the use of micro organisms, use of micro organisms for the welfare of human being. इंसानियत के फ़ायदे के लिए, अपने फ़ायदे के लिए हम जब इस्तेमाल करेंगे तो उसको हम क्या नाम देंगे? उसको आप नाम दे देंगे बायोटेक्नोलॉजी का। तो डियर फ्रेंड्स, इसकी एग्जांपल क्या आएगी? इसकी एग्जांपल में आप लिख दीजिए इंसुलिन, क्योंकि इंसुलिन की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि पाँच लाख शिप थे और अब ये वाफर मिकदार में मौजूद है। चलिए जी, next one is the immunology. Dear friends, immunology biology की एक ऐसी ब्रांच है जिसके अंदर हम स्टडी करेंगे इम्यून सिस्टम को, यानी कि study of immune system. Dear friends, अब आप सोच रहे होंगे कि इम्यून सिस्टम क्या होता है। डियर फ्रेंड्स, आपने ऑब्जर्व किया होगा हर जो कंट्री है उसकी अपनी एक डिफेंस सिस्टम होता है। जैसे कि पाकिस्तान, पाकिस्तान की एक आर्मी है, इंडिया का कंट्री है, इंडिया की भी अपनी आर्मी है, राइट। अगर बाहर से कोई बंदा इंडिया में जाएगा या पाकिस्तान में आएगा तो पाकिस्तान की आर्मी और इंडिया की आर्मी उसे जिंदा नहीं छोड़ेगी, हरगिज़ नहीं छोड़ेगी। तो इसी तरह से डियर फ्रेंड्स, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, हर लिविंग ऑर्गेनिजम्स की भी अपनी एक फौज होती है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स की भी क्या होती है, एक अपना डिफेंस सिस्टम होता है, एक अपनी फौज होती है। और वो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म का डिफेंस सिस्टम होगा उसी को हम क्या नाम दे देंगे, उसी को नाम दे देंगे हम इम्यून सिस्टम का। तो डियर फ्रेंड्स, जो हमारा डिफेंस सिस्टम होता है वो मुश्तमिल होता है आपके W B Cs and antibodies के ऊपर मुश्तमिल होता है। तो डियर फ्रेंड्स, जब हम किसी भी ऑर्गेनिजम्स के इम्यून सिस्टम को स्टडी करते हैं तो वो बायो की कौन सी ब्रांच आ जाएगी, इम्यूनोलॉजी आ जाएगी। Next one is the entomology, study of insects. Insects का मुतालिया। डियर फ्रेंड्स, इंसेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, उसको हम क्या नाम दे देंगे, उसको हम नाम दे देंगे एंटोमोलॉजी। इंसेक्ट्स की स्टडी का मतलब ये होता है कि डियर फ्रेंड्स, हम ये स्टडी करेंगे वो जो इंसेक्ट्स हैं वो किस इन्वायरमेंट के अंदर, कौन सा इन्वायरमेंट सूटेबल होता है उनकी रिप्रोडक्शन के लिए, किस इन्वायर किस टेम्परेचर पे गर्मियों में वो हमें ज़्यादा दिखाई देते हैं या सर्दियों में ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो वो जो है इंसेक्ट्स की स्टडी वो किस में आ जाएगा, एंटोमोलॉजी के अंदर। ठीक है, जैसा कि डियर फ्रेंड्स आपके पास ग्रास होपर है, वो भी एक इंसेक्ट है। ग्रास होपर आपको सर्दियों में दिखाई, घास के टिड्डे जिसको बोलते हैं, ठीक है, सर्दियों में दिखाई देंगे घास के अंदर ग्रीन कलर के। Next one is, last one is pharmacology. Pharmacology dear friends is the study of Effects of medicines. अब ये क्या है डियर फ्रेंड्स, हम इसके अंदर ये देखेंगे, पहले हम मेडिसिन बनाएंगे लेबोरेटरी के अंदर, फिर हम किसी ज़िंदा जानदार को देंगे, ज़िंदा जानदार को दे के ना हम ये देखेंगे कि इसको क्या होता है जी, क्या ये ज़िंदा बचता भी है या नहीं, तो फार्मूला हमारा ठीक है या नहीं ठीक। उस चीज़ों को चेक करने के लिए क्या कौन सी ब्रांच होती है, फार्माकोलॉजी होती है। जैसे कि एक पैनाडोल की टैबलेट है, वो अब मार्केट के अंदर हर कोई इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन जब वो बनाई गई तो उसको भी टेस्ट किया गया। टेस्ट एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को दे के किया गया, जैसा कि मेडिसिन बनाई, उसको बनाने के बाद दिया गया। जैसा कि डियर फ्रेंड्स अभी कोविड नाइन्टीन की मेडिसिन बनी, वैक्सीन बनी, उस वैक्सीन को बनाया, बनाने के बाद उसको बाकायदा पूरे लोगों सभी को देने के बजाय उन्होंने एक ख़ास किस्म के जो स्पेसिफिक लोग थे ना उनको दिया। उनको देने के बाद टेस्ट किया भी, उन्हें कोई फ़ायदा भी हुआ या नहीं हुआ, फ़ायदा होने के बजाय उन्हें कोई नुकसान तो नहीं हो गया, या फिर उन्हें कोई एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं हो गया, या बॉडी के किसी और ऑर्गन्स को उसने इफेक्ट तो नहीं किया। तो डियर फ्रेंड्स ये तमाम जो चीज़ें होती हैं ये किसके अंदर स्टडी करेंगे, फार्माकोलॉजी के अंदर। और फार्माकोलॉजी के अंदर आप किसी भी मेडिसिन का नाम लिख सकते हैं, जैसे कि पैनाडोल, एस्प्रिन एक्सेट्रा। तो dear friends, this one is the last and third lecture about the branches of the biology. Hope so you will have a clear out concept about the branches of biology, and now you will be ready for the next lectures. And the lecture name is Relationship of Biology to the Other Science.